Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Vikas31tech। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है कि यूट्यूब पर नए नए अपडेट आते रहते हैं और ये जो अपडेट आया है इसका सबसे ज़्यादा फ़ायदा उन क्रिएटर्स, उन यूट्यूबर्स को होने वाला है जो मोबाइल फ़ोन से अपने यूट्यूब चैनल को ऑपरेट करते हैं, क्योंकि ये जो अपडेट है वो वाई टी स्टूडियो के अंदर किया गया है। वीडियो छोटी सी है पर ये जो अपडेट है वो आपको जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे हमें अपनी वाई टी स्टूडियो की जो एप्लीकेशन है उस एप्लीकेशन पे क्लिक करके उसे ओपन कर लेना है। तो यह मैंने यहाँ पे अपनी वाई टी स्टूडियो की एप्लीकेशन को ओपन किया है। आप देख सकते हैं ये मेरा होम स्क्रीन है, इसका डैशबोर्ड है। यहाँ पे हमें टॉप राइट कॉर्नर में जो चैनल का आइकन दिखाई देगा उस पर क्लिक करना है और यहाँ पे जो नया अपडेट आया है वो आप देख सकते हैं। यहाँ पे आपको काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिल रहे होंगे। इसमें आपको एक ऑप्शन मिल रहा होगा edit channel profile, ये इसमें नया अपडेट हुआ है, इस पर हमें क्लिक करना है। इस पर हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आप अपने चैनल की प्रोफाइल में एडिट कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका जो बैनर है उसे यहाँ पे कैमरे का आइकन दिखाई दे रखा है, इस पे क्लिक करेंगे, यहाँ से आप अपने बैनर को चेंज कर सकते हैं, अपनी गैलरी से किसी फ़ोटो को लगा सकते हैं, कोई नई फ़ोटो ले सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे आप अपने चैनल से अपना जो वाई टी स्टूडियो है उसी के अंदर आप अपने बैनर को चेंज कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे नाम आ रहा है, इस एडिट वाले पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप अपने चैनल का नाम चेंज कर सकते हैं यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे डिस्क्रिप्शन है, डिस्क्रिप्शन में आप यहाँ पे एडिट पेंसिल वाले पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप अपने चैनल के डिस्क्रिप्शन में एडिट कर सकते हैं। ये तीनों फीचर्स आपको इसमें वाई टी स्टूडियो के अंदर ही दे दिए गए हैं, जो आपको क्रोम ब्राउज़र में जाके आप करते थे, वहाँ पे एडिट करते थे, सेटिंग्स में जाते थे, उसे डेस्कटॉप वर्जन में कन्वर्ट करके वहाँ से वाई टी स्टूडियो जो आपका है वहाँ ओपन करते थे क्रोम ब्राउज़र में और वहाँ से करते थे। अब ये सारे फीचर आपको वाई टी स्टूडियो के अंदर ही मिल गए हैं। तो ये इस वाई टी स्टूडियो का नया अपडेट था जो आपको जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था।
तो फ्रेंड्स, अब आप जान गए होंगे कि वाई टी स्टूडियो से ही अब आप अपने बैनर को चेंज कर सकते हैं, अपना जो चैनल का नाम है उसमें एडिट कर सकते हैं और जो भी फंक्शंस हैं जो मैंने आपको इस वीडियो में बताए हैं, उम्मीद करता हूं आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन, कोई भी क्वेरी है तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। Thank you.